देश भर में सोयाबीन का बढ़ता रकबा और बेहतर उत्पादन की उम्मीद ने किसानों को सुनहरे सपने दिखाने शुरू कर दिए हैं। सोयाबीन से होता मोहभंग फिर अपने शबाब पर लौट आया है। इसका मुख्य कारण गत वर्ष मिलने वाली अच्छी कीमत, बेहतर उत्पादन है। परंतु दूसरा पहलू ये है कि सोयाबीन का पुराना स्टॉक और चालू वर्ष का बड़ा रकबा और अधिक उत्पादन की आशा किसानों को भारी पड़ सकती है, क्योंकि इससे सोयाबीन के दाम गिर सकते हैं और खाद्य तेल के दामों में कमी हो सकती है, जो उपभोक्ताओं के लिए तो लाभदायक हो सकता है और एक राहत की खबर हो सकती है, परंतु किसानों के लिए परेशानी का सबब बन सकती है। दरअसल गत 12 अगस्त की स्थिति में देश में 118 लाख चौहत्तर हजार हेक्टेयर में सोयाबीन की सोइंग देखने को मिली थी, जो गत वर्ष इसी अवधि में 117 लाख तिरानवे हजार हेक्टेयर थी। इस प्रकार गत वर्ष की तुलना में रकबा बढ़ा है। प्रमुख सोयाबीन उत्पादक राज्यों में मध्य प्रदेश सबसे आगे है। यह देश में कुल सोयाबीन उत्पादन में लगभग 60 से पैंसठ फीसद की भागीदारी करता है, इसलिए इसे सोया राज्य भी कहा जाता है। अब तक यहाँ लगभग 50 लाख हेक्टेयर में सोयाबीन की सोइंग देखने को मिली है। हालाँकि यह गत वर्ष की तुलना में लगभग तीन लाख पचास हजार हेक्टेयर कम है। इसके बावजूद मौसम की अनुकूलता के कारण बम्पर उत्पादन की उम्मीद की जा रही है। वहीं चालू वर्ष में महाराष्ट्र में सैंतालीस लाख पिचहत्तर हजार हेक्टेयर तो राजस्थान में ग्यारह लाख छियालीस हजार हेक्टेयर तथा कर्नाटक में चार लाख सत्ताईस हजार हेक्टेयर में तो वहीं गुजरात में दो लाख सोलह हजार हेक्टेयर, तेलंगाना में एक लाख बावन हजार हेक्टेयर और छत्तीसगढ़ में अठतीस हजार हेक्टेयर रकबा कवर हुआ है। गत वर्ष की तुलना में महाराष्ट्र, राजस्थान, तेलंगाना और कर्नाटक में इस वर्ष सोयाबीन का रकबा बढ़ा है। ऐसे में माना जा रहा है कि अगर उत्पादन अच्छा होता है तो आगे चलकर कीमतों पर दबाव बन सकता है। Bureau report, market times TV.